Q1. भारत का मुख्य आर्धिक सलाहकार काउन है? Option 1. निर्मला सीता रामन. Option 2. कृष्णमूर्ती सुब्रमान्यम. Option 3. प्रदीप कुमार जयोशी. Option 4. इन में से कोई नहीं. और सही जवाब है. Option 2. कृष्णमूर्ती सुब्रमान्यम. नमस्कार दोस्तों. हमारे चानल Current Affairs Today में आपका स्वागत है. आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो कृपिया लाइक बटन पर क्लिक करें और शेर करें. और हमारा चानल को सब्सक्रेब करें. सबसे महत्वपूर्ण Current Affairs 2021. दूसरा भाग. Q2. RBI द्वारा मौदरिक नीती समिती MPC दिसंबर 2020 की बैटक के संदर्व में LAF के तहत प्रत्यावारतनी रिपो धर, रिवर्स रिपोर रिट क्या है? Option 1. 4.00 प्रतिशत. Option 2. 3.35 प्रतिशत. Option 3. 4.25 प्रतिशत. Option 4. 4.30 प्रतिशत. और सही जवाब है. Option 2. 3.35 प्रतिशत. Q3. संस्कृती मंत्राले के अनुसार. पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? Option 1. 19 जन्वरी. Option 2. 21 जन्वरी. Option 3. 23 जन्वरी. Option 4. 25 जन्वरी. और सही जवाब है. Option 3. 23 जन्वरी. Q4. Australian Open 2021 में पुरुशों का एकल टाइटल, सिंगल्स टाइटल किसने जीता? Option 1. रोजर फेडरर. Option 2. राफिल नडाल. Option 3. नौवाग जोकोविच. Option 4. जेम्स मरे. और सही जवाब है. Option 3. नौवाग जोकोविच. Q5. दो हजार बीस फॉर्चून उंगिया 500 कम्पनियों में किस कम्पनी ने शीर्षिस्तान हासिल किया? Option 1. इंडियन ओयल कॉर्परेशन आई ओसील. Option 2. तेल एवं प्राकृतिक ग्यास निगम ओएन जीसी. Option 3. रिलेंस इंडस्ट्रीज. Option 4. बार्ती स्टेट बैंक अस्बी आई. और सही जवाब है. Option 3. रिलेंस इंडस्ट्रीज. Question 6. हैनले पास्पोर्ट इंडेक्स 2021 में काउंसा देश शीर्षिस्तान प्राप्त किया है? Option 1. रूस. Option 2. चीन. Option 3. जापान. Option 4. उनाइटेड किंग्डम. और सही जवाब है. Option 3. जापान. Question 7. किस हिंदी शब्द को ऑक्सफ़र्ड हिंदी शब्द 2020 का गोशित किया गया है? Option 1. आधार. Option 2. कोविड. Option 3. आत्म निर्भर भारत. Option 4. देश. और सही जवाब है. Option 3. आत्म निर्भर भारत. Question 8. अंतराश्ट्री हौकी महासंग. F.I.H. के अनुसार 2023. F.I.H. पुरुष हौकी विश्वकप भारत के किस राजिय में आयोजित किया जाएगा? Option 1. नाइदिल्ली. Option 2. उत्तरप्रदेश. Option 3. ओडिशा. Option 4. असम. और सही जवाब है. Option 3. ओडिशा. Question 9. हैनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? Option 1. 65. Option 2. 75. Option 3. 85. Option 4. 95. और सही जवाब है. Option 3. 85. Question 10. इटली के प्रदान मंत्री काउन है? Option 1. मत्यो रेंजी. Option 2. मारियो द्रागी. Option 3. गोरिया मालिनी. Option 4. इन में से कोई नहीं. और सही जवाब है. Option 2. मारियो द्रागी. Question 11. सम्युक्त राज्य पाई सेना के अधिखारी का नाम बताईए. जो 1947 में इतिहास के पहले पाईलेट बने थे. जिन होने इस स्तर की उडान में द्वनी की गती को पार करने की पुष्टी की. जिनका दिसंबर 2020 में निदन हो गया. Option 1. चक्यागर. Option 2. शान कनरी. Option 3. बाब मारले. Option 4. क्रिस्टोफर रीव. और सही जवाब है. Option 1. चक्यागर. Question 12. सम्युक्त राज्य अमेरिका के पहले राश्रपती काउन है? जिन पर दो बार महा अभियोग हुआ. Option 1. जे एफ केनेडी. Option 2. बिल क्लिंटन. Option 3. डोनाल्ड ट्रम्प. Option 4. बराक ओबामा. और सही जवाब है. डोनाल्ड ट्रम्प. Option 3. Question number 13. किस देश ने 2020 में यूरोपीय संग EU के सबसे बड़े व्यापारिक बहागीदार के रूप में सम्युक्त राज्य अमेरिका USA को पीछे छोड़ दिया. Option 1. रूस. Option 2. चीन. Option 3. जापान. Option 4. यूनाइट किंग्डम. और सही जवाब है. Option 2. चीन. Question number 14. दिसंबर 2020 में नीती आयोग ने भारत का पहला स्वदेशी डिजिटल परिसंपत्ती प्रबंदन मंच लॉंच किया. उस मंच का नाम क्या है? Option 1. डिजी ड्राइब. Option 2. डिजी क्लावड. Option 3. डिजी स्टोरेज. Option 4. डिजी बॉक्स. और सही जवाब है. Option 4. डिजी बॉक्स. Question No. 15. जन्वरी 2021 में 450 किलो मीटर कोच्ची मंगलूरू प्राकृतिक ग्यास पाइपलाइन काउद घाटन किसने किया? Option 1. राष्ट्रपती रामनाद कोविंद. Option 2. प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी. Option 3. उप्राश्ट्रुपती रामनाद कोई नहीं. और सही जवाब है. Option 2. प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी. तो दोस्तों ये है आज का वीडियो हमारे करन्ट अफेर्स टुड़े चानल का. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें. यदि आप हमारे चानल के नए वीडियोस का अपडेट चाहते हैं, तो खुरुपिया गंटी बटन पर क्लिक करें और हमारा चानल को सब्सक्रेब करें. धन्यवाद.